असलाम लेकूम आज हम बनाएंगे कसादिया वेसे तो यह एक मेक्सिकन डिश है लेकिन हमने सोचा क्यों ना हम भी इसको ट्राइ करें यह बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत जल्दी बनकर करें अगर हम थोड़ी सी प्रेपरेशन पहले से कर लें तो इनको बनाना बहुत ह यह आसान हो जाता है तो आप भी मेरे इस तरीके से कसादिया जरूर बनाएंगे मुझे उम्मीद है आपको मेरी रेसीवी जरूर पसंद आएगे तो चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैने आदो किलो आलू लिया है इनको मेने छील करके दोलिया है और इनको इ क्योक्त करेंगे फुल दें की लिंडी के बेगे मॉझे । तिनल लाप कचसादिया कि लिए हम रोटी कि बनाएंगे तो इसके लिए आटा लगा लगा लेतें इसमें नो कुकल बर ये मैने दो कॉप भर गे गहुं का लिया है और ये исп क्मेने च्छान लिआ है आप चाहू कि अण गाढ़ के निइयों की जैसे आठ लगा कर लएगं इस देखिए आठों के मैंने घूध लिया है बिल्कुल मैंने रोटी की जैसा आठा कुणा है कोई भी बाउल ले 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 और उसमें आठों को रख देंगे अब इसको धख देंगे और धख करके पांथ 10 मिंट के लिए इसको साइड में रख देंगे और अगर आपका अस टाइम है तो आप इसको ढखकर के फ्रीज में रख दें और आपका तब भी मन करें तबाटे को निकाले और उसकी रोटिया बना लें आलो को भी लो फैम पहें पकते हुए चार मिंट हो चुके हैं अब देखिए यह एक कुंण maggot लिया है तो प्यूक्त को छुट एक रोट tap लिया है typing और यह चारमेड seu के है वर इसको तो Wow काम परिय लिया है इन ho Not cool कि विर इसने में चेठ खकर लेंगे डानिना दावि का था नियुक्त साझयों सब्सक्राइब केमें आलयों भी बोइल हो चुके हैं मेरा इनको चन्ळ में निकाल ले अब थन्ड़ कर लेंगे अब ये लिखेए ये पनीड को सभी सब्सक्राइब कर लिया है इंको तौभी धक्णर के साइड में रख देंगे तब कर अलु धंडे हो रहे हैं. हितने में हम अब रोटिया बना करके रेडी कले. यह तब दे को में ने क्या मेरी चूले पे रख दिया है, चूले ओनल ने कर देंगे, और तब लग्ण होने देंगे. इसदिन देम में रोट प्रोट्री को बेल लें तो बीच में सूख आटर लगा लें और इसको पतल बेल लें यह देखिए मैंने रोट्री को बेल लिया है और तबा भी हमारा गरम हो चुका है अब इसको तबेबेट कर देंगे फ्लेम को हाई कर लेंगे हाई फ्लेम पे इनको 50 परसंट पकाएंगे देखिए इनको हमें दोनों साइड से इतना ही पकाना है देखिए इधार से भी हमारी रोटी कम सीखी है बस हमें इतना ही पकाना है इनको और इनको इसी तरीके से सभी रोटीयों को रेडी कर लेंगे देखिए, दोनों साइड से 50% कूफ हो चुकी है, इसको भी अठा लेंगे, इसी तरीके से सारी रोटिया रेडी कर लेंगे यह देखिए, यह कसादिया के लिए मैंने रोटियो को बना करके रेडी कर लिया है, अभी देखिए, हमारा आलू ठंड हो चुके हैं, अब इसमें यह आदा चमच तरह नमकेट कर दूँगे, नमक आप टेस्ट के साब सेट कर लें, आदा चमच ब्लेक वेपल पाउडर लिया आदा चमच ब्लेक अधर कट्व लाल में चलिया है, मिटचीए इसमेट कर देखिए, अगर आपको अधरक पसन है तो अधरक जरूँ डालें, इससे बहुत अच्छा से फिलेबर आता है, अभी इस सभी को अच्छे तरीके से मिक्स कर देगें, अब इस सभी को हम अच्छे आप चाहू तो जालें मिक्स के लिए और आलों ह Mole ये मेश हो चुके हैं अब इसमें हमने सब्जी कातनी है सब्जी हो काने इसमें एड़ कारें आप को जो भी सब्जी पसंद हो उसमें इड़ लड़ने अब ये पनीर को देखे, हमने चोटे-चोटे पीसे में गट किया था, इसको भी एड़ कर ले, पनीर भी ओप्षिनल है, अगर आप चाहो तो राले, वहना नहीं डाने लेकिन इससे फ्लेबर बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं इसको एड़ किया है, अभी देखे, मैंने ह हासी मिला रहे हो, तो हाथों को अच्छे से धोले, और हलके हासी को मिक्स करें, अगर आप पास स्वीट कॉर्ण हो तो स्वीट कॉर्ण इसमें एड़ कर दें, गाजर हो तो गाजर डाल दें, जो भी सबजिया आपको पसंद हो, आप खा सकते हो, वह इसमें आप एड़ कर नियुक्त सबीकर अच्छी तरीक से मिक्स कर लेगे, यह देखिए, मैंने इसमें सब को मिक्स कर लिया है, अब हम कसादिया रेडी करेंगे, दिए, जो रोटी हमने बनाए थी, यह रोटी ले ले लेगे, और हम एने पीजा टोबिंग लेगे, थोड़ सा पीजा टोबिंग और इसको भी spread कर देंगे अब यह जो आलू का mixture हमने डी किया है इसको लेंगे और इसको इस पच्छे से spread कर देंगे मिक्च्छर को भी इन इस पच्छे से add कर दिया है अब यह चीज की slice लेंगे और इसको इसा पहने लगादेनी ये लगा, इस ओज सब्लीयो ये पिर डीज़्टिया इसे की आप सोब आप और क्रिटेल आपिंगें जाते कि छूलना प्रड़्टिया blossoms सब्लीग दूइल भूर्द अबादागन से ज़्टमाद अए छोपुर्ड़ नबर कीए आप की बी ऊयल प्रीड पॉट में vamosip शूंकर जोड़ कर डीगए चूला ओन कार देंगे और इसको गरवने देंगे करदें के श्लाव करते वर देन के तावा हमें और पहले बीडिया कर देंगे फ्राइम कोगो ड़ें मीडियम करनें मेडियों में करा रहते के दए आ को अधे वाकत होते हidyat रेटर से डवर मिन्ट हो चुके हैं इनको हम चेक कर लेता है इस थरीके से पलट देंगे इसको भी पलर blank से अछह सा ज़का अने तक इनको नगे एदर से फ्राई होते हुए बीरेटर से दो मिन्ट होचुके हैं इनको वी एग इनको फिर से पलेट के चेक कर लेते हैं देखिए कितने अच्छा से इस पर कलर आ चुगा है इसी तरीके से इसको भी चेक कर लेए इधर से भी इसको इसी फ्राइ कर लेए अब पिडसी इनको चेक कर लेंगे दोनों साइड से कितने अच्छा से color आ चुका है film को ऊपेस को नोक में बाइट है इनको दोनों साइड से fry होने में करीक्चे से बीड denbs आद वक्त फ्रीम में बाइब कितने अच्छी से फराई वक्त लेंगे अब इसी तरीके से में इनको भी फ्राई कर लेंगे अब इसी तरीके से मीडेम फ्लेम पे दोनों साइट से इनको भी फ्राई कर लेंगे दूसरी साइट से भी वरीब दो मिंट हो चुके हैं इनको भी चेक कर लेते हैं दीखें इधर से भी फ्राई हो चुके हैं फ्लैम को ऊफ्ट कर देंगे और इनको भी ब्लेट में निकालेंगे अंच आप कि जीज ही आपी कि देखिये अप कितना अच्छा और कर लिया है अगर हम प्रिपरेशन थोड़ी से पहले करके रख लें तो यह बहुत जली बंगर रेडियो हो जाते हैं तो आप भी एक बार इस तरीके से कसादिया जरूर बनाईए देखें कितने अच्छे से चीज नमारा मेल्ड हो चुगा है इसमें यह अंदर से कितने अच्छे लग रहें देखें इस तरीके से आप भी कसादिया जरूर बनाईए मुझे उम्मीद है आपको मेरी रेसिपर जरूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेसिपर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बाय लाहाफिस पर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ